दोस्तों आप इस website को अच्छे से जानते होंगे। इसके ऊपर पिछले ही दिनों मैंने कुछ वीडियोस अपलोड किया था जिसके ऊपर आप लोगों का काफ़ी अच्छा खासा रिस्पॉन्स आया है, क्योंकि इस website ने यार काफ़ी बंदों की ना जेबें खाली कर दी है और अभी भी ये website कर रहा है। और ये पूरा का पूरा जो बिजनेस है ना सिर्फ एक बंदे की बदौलत चल रहा है, ठीक है। चलिए मैं आपको वो दिखा देता हूँ, और वो बंदा है ये जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। इस बंदे ने अपने चैनल पे यार एक वीडियो अपलोड किया था ग्यारह दिन पहले, ये वाली। अभी आप देख रहे होंगे कि इसका जो थंबनेल लगा वो चेंज हो चुका है और ये पूरा का पूरा जो कहानी है ना जस्ट आपके ही बदौलत हुआ है। जो हमने वीडियोस अपलोड किया था उस पर आपने काफ़ी अच्छा खासा सपोर्ट दिखाया है, जिस वजह से वो जो पर्टिकुलर वीडियो भाई इस बंदे तक ये पहुंची थी और इसे थोड़ी सी अकल आई है तो इसने अपना थंबनेल चेंज कर दिया। देखो यार इस बंदे को मैंने उन वीडियोस में बिल्कुल भी टारगेट नहीं किया था। मैं वहाँ पे कह रहा था कि भाई इस बंदे का मुझे नहीं लगता कोई गलती, क्योंकि काफ़ी सारी वीडियोस पहले इन्होंने यार काफ़ी अच्छी अच्छी बनाई है, लेकिन जस्ट कुछ पैसों के चक्कर में यार कहते हैं ना कि इंसान बर्बाद हो जाता है, तो कुछ ऐसा ही हुआ इस पर्टिकुलर बंदे के साथ। देखो यार जो भी इसके फॉलोअर्स वगैरह, मैं बिल्कुल भी यार उन्हें नहीं कह रहा कि आप इस बंदे को हेट करो यार, वो आपका पर्सपेक्टिव है, ठीक है। देखो यार मेरी जो एक्सपर्टीज़ है ना वो वेबसाइट्स वगैरह को लेकर के, और मेरा बिल्कुल भी ऐसा वो नहीं है कि मेरा इस बंदे से कोई दुश्मनी वगैरह है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मेरा कोई भी लेना देना नहीं है इस पर्टिकुलर बंदे से। मेरी नज़र में बस ये website आई थी यार, जिसे मैंने एक टाइम में देखा, मैं समझ गया था कि ये भाई Fraud वगैरह चल रहा है, ठीक है, क्योंकि वेबसाइट्स की थोड़ी अच्छी बहुत नॉलेज है यार, काफ़ी पहले से मैं काम कर रहा हूँ इस इंडस्ट्री में, ठीक है ना। तो ये जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ ना जस्ट फॉर यार आप सभी को अवेयर करने के ही पर्पज़ से बना रहा हूँ। देखो मैं आपको इसके पीछे का एक कहानी बताता हूँ। देखो यार हम एक ब्लॉगर्स है, ठीक है, तो हम दिन रात एफर्ट्स करते हैं, मेहनत करते हैं यार, ऑर्गेनिक कीवर्ड्स वगैरह फाइंड आउट करते हैं, ऑर्गेनिक ट्रैफिक के पीछे पड़ रहे रहते हैं भाई, ट्रैफिक आता है फिर वहाँ से हमें कुछ रेवेन्यू वगैरह जनरेट होता है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसी भी वेबसाइट्स है जो भाई एक दिन आती है और प्रॉपर स्कैम करके ऑडियंस से लाखों का पैसा कमा करके निकल जाती है। तो ऐसे में थोड़ा सा तो दुख लगेगा ना भाई कि हम इतना मेहनत करते हैं भाई, ऑर्गेनिक ट्रैफिक लाते हैं इतनी मुश्किल से, तब जाके भी उतनी अर्निंग नहीं जनरेट हो पाती, और ये कुछ स्कैमर्स आते हैं और तुरंत भाई पैसे निकाल के ले जाते हैं। तो ये काम तो भाई बड़ा अच्छा है, तो ये चीज़ तो हम भी कर सकते थे। और ये वेबसाइट्स वगैरह बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं भाई, फटाक से website बना करके रख दूंगा और जैसे ये बिजनेस कर रहा है वो बिजनेस हम भी करके यहाँ से निकल सकते हैं। लेकिन भाई कब तक आप करोगे यार, कब तक आप ये Fraud स्कैम वाली चीज़ें करोगे? एक ना एक दिन जितना पैसा आज अपने ऑडियंस से लूटा है ना भाई, कल को उससे डबल ट्रिपल भी आपके से चले जाएगा, किसी ना किसी सिचुएशन से आपको मालूम भी नहीं चलेगा। तो ये चीज़ तो मैं किसी को भी रिकमेंड नहीं करता कि आप लोगों के साथ यार गलत करो, मेहनत करो यार, ठीक है, मेहनत करो, लेकिन हाँ इस तरह की जब चीज़ें होती है ना तो उसे देखो, एनालाइज करो और उसे भाई शेयर करो लोगों के साथ कि मार्केट में ये हो रहा है, कहीं आप फंस मत जाना इस जाल में। तो जस्ट इसी पर्पज़ से आप सभी को अवेयर करने के लिए मैं इन टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस क्रिएट कर रहा हूँ। देखो यार मेरी चैनल की कुछ उतनी ज़्यादा हाई फाई खास रिचेस नहीं है, ठीक है, बस मैंने इस टॉपिक के ऊपर वीडियो डाला था, तो अभी एक दो वीडियो भाई चल पड़ी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं इसी के ऊपर पूरा लाइफ टाइम तक वीडियोस इस बंदे को टारगेट करके देता रहूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये आज एक लास्ट फाइनल वीडियो भाई जो मैं आप सभी के सामने रखना चाहता हूँ, और सारी बातें मैं अभी आपको बता दूंगा कि ये कितना सच है कितना झूठ वगैरह है बंदा, ठीक है। तो देखो यार, इन सभी चीज़ों को देखते हुए ना इस बंदे ने हाल ही फिलहाल में अभी अपना एक और वीडियो लॉन्च कर दिया, ये देखो सत्रह घंटे पहले, जिसमें बताया कि जो मैंने ये वीडियो बनाया था पिछले ग्यारह दिन पहले वो जस्ट पॉडकास्ट के पर्पज़ से बनाया था। तो देखो मैंने इस वीडियो को ना प्रॉपर देखा है, तो चलो मान लेते हैं यार कि इस बंदे ने ना मतलब कि जो ये पर्टिकुलर वीडियो बनाया था नीचे वाला, ये पॉडकास्ट के पर्पज़ से बनाया था, मैं इतना मान लेता हूँ। और इस बंदे ने इस पर्टिकुलर वीडियोस में पेमेंट प्रूफ्स वगैरह भी दिखाया है, लेकिन यहाँ पे क्या बात हो रही थी चालीस से पैंतालीस लाख की, और जो पेमेंट प्रूफ्स यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियोस में दिखाया गया, आप खुद देख लेना यार वीडियो अगर मैं झूठ कह रहा हूँ तो, ठीक है। वहाँ पे मिनिमम जो पेमेंट प्रूफ वगैरह दिखाया गया ना वो अस्सी से एक लाख के आसपास दिखाया गया है। लेकिन चलो वो भी हम मान लेते हैं कि भाई सच होगा, लेकिन भाई सच है नहीं, स्क्रीनशॉट को बड़े आराम से मैनिपुलेट वगैरह किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिया कि चलो उसको भी मान लेते हैं कि वो भी सच है, पेमेंट प्रूफ वगैरह चलो आया है इसको, ठीक है। लेकिन एक बात ना आपको इस बंदे का हिट कर जाएगा भाई और आपको बहुत बुरा लगेगा। लास्ट में इस बंदे ने क्या कहा पता है? इसने कहा है कि इस वीडियो को मैं डिलीट भी कर सकता हूँ, ये वाली जो ग्यारह दिन पहले वीडियो बना था, अभी तो थंबनेल चेंज किया लेकिन बंदे ने वीडियो नहीं डिलीट किया। तो इस बंदे ने कहा इस पर्टिकुलर वीडियो में कि मैं उस वीडियो को डिलीट भी कर सकता हूँ, लेकिन क्या आपको मालूम है उस पर दो लाख से ऊपर का व्यूज़ आ चुका है, अगर मैं उसे डिलीट करूँगा तो मेरा दो लाख से ज़्यादा व्यूज़ कट हो जाएगा। तो इस बंदे को बिल्कुल भी नहीं पड़ी है आपकी पैसे की, आप चाहे लुट जाओ बर्बाद हो जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन लोगों को, क्योंकि ये बंदा खुद भाई इस बंदे के साथ मिल करके, जिसे इसने फीचर किया अपने इस ग्यारह दिन पहले वाले वीडियो में, मिल करके ये धंधा कर रहा है, बिजनेस कर रहा है। पहले तो यार मैंने इस बंदे को ब्लेम नहीं किया था, लेकिन भाई अब इस वीडियो को देखने के बाद ना पक्का यकीन हो गया कि यही सीन है, ठीक है। नहीं तो भाई देखो इतना बड़ा चैनल है यार, मेरी बात आप समझो थोड़ा सा, चैनल अच्छा है, रेपुटेशन भी भाई इस बंदे का पहले अच्छा ही था यार, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं था। आप बाकी वीडियोस आप देखो यार इस बंदे की, ऐसा कुछ भी आपको दिखाई नहीं देगा। लेकिन पता नहीं यार इस वीडियो को देख करके इसका क्या ऐसा माइंड घुमा, और बिलीव मी यार ये जो बिजनेस ये कर रहा है काफ़ी बड़ा धंधा कर रहा है यार ये, ठीक है, लोगों के साथ। और यहाँ पे क्या है कि डायरेक्ट पैसे इनके अकाउंट में आ रहे हैं ना, लोग सौ डेढ़ सौ रुपये रोज़ का पे कर रहे हैं यार। वीडियोस भाई देखो जितना ज़्यादा रीच करेगा उतना ज़्यादा लोग नए नए लोग फंसते जाएंगे। और मेरी वीडियोस यार हर किसी तक नहीं पहुँच पा रही है ना भाई। अब यूट्यूब का गेम ही ऐसा है कि जिसके ऊपर ज़्यादा व्यूज़ वगैरह आएगा उस वीडियो को उतना ज़्यादा ज़्यादा क्या करता है वो पॉपुलर करता हुआ जाता है, चाहे वो स्कैमिंग वीडियो हो या जो मर्जी वीडियोस हो। तो ये जो बंदा कह रहा था कि मैं पैंतालीस से साठ लाख वगैरह कमाया, तो पहले तो नहीं कमाया होगा, लेकिन अब ये बंदा ना अच्छा खासा इस पैसे मतलब कि इस पर्टिकुलर website se Paisa kamaye लिया होगा इस वीडियो के बदौलत।
तो रोहित राज ने कुछ ऐसा कहा है भाई इस पर्टिकुलर वीडियो में कि ये मतलब इस वीडियो को डिलीट नहीं करने वाला, तो आप बस अपने पैसे इस website को देते जाओ, लूटते जाओ, इस बंदे को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा हुआ है। देखो अगर इतना ही ये बंदा ट्रस्टेड होता तो ये जो वीडियो है ना भाई आराम से ये डिलीट कर देता, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है इसको यार, ठीक है। डिलीट कर देता अपने स्टेटस को कायम रखने के लिए, लेकिन ऐसा ये नहीं कर रहा। इसके पीछे दो तीन रीज़न हो सकते हैं जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। पहला ये कि अच्छा खासा धंधा बना रहा है ये दोनों मिलकर के इस पर्टिकुलर वेबसाइट्स के थ्रू, और ये वेबसाइट्स भाई अभी भी एक्टिव है। तो पिछले वीडियोस में मैंने मैंने आपको शेयर किया था क्यों एक्टिव है, ठीक है, ठीक है, क्योंकि पूरा कंट्रोल भाई वर्डप्रेस का उस बंदे के पास है जिसने इस website को क्रिएट वगैरह किया है। सारी चीज़ें मैंने उसमें बताया था, लेकिन फिर भी मैं अभी थोड़ा सा टेक्निकल तरीके से आपको समझा देता हूँ कि किसी भी website को भाई एनालाइज किस तरह से करो कि वो फेक है या रियल है। आप में से काफ़ी लोगों के कमेंट्स भी आ रहे थे कि भाई हमने तो देखा था उस वीडियो में बता रहे थे, जो इसके ऑनर है वो बता रहे थे कि ये website 2010 की है। तो भाई देखो किसी भी वेबसाइट्स का ना एज अगर आपको चेक करना है ना तो आपको एक प्लगइन का यूज़ करना है, मैं आपको बता देता हूँ, वो है एज डोमेन एज चेकर। देखो ये जो आपको ये कुल्हाड़ी टाइप का ये टॉप पे जो बना रहा है ना, ये प्लगइन मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है, क्योंकि मैं वेबसाइट्स वगैरह से रिलेटेड काम करता हूँ भाई, तो मुझे इस तरह की प्लगइन वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं आपको बता देता हूँ किसी भी वेबसाइट्स का अगर एज आपको चेकआउट करना तो इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेना। इसका नाम है डोमेन एज चेकर, ठीक है, एक्सटेंशन, आपको क्रोम एक्सटेंशन मिल जाएगा। उसके बाद जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो ये पर्टिकुलर website का जो एज है, जो रियल एज है, कब ये बना है भाई वो बता देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो वन ईयर सिक्सटी फाइव डेज। और बंदा इस वाले, ये जो ग्यारह दिन पहले वाली जो वीडियो थी, इसमें पूरी कॉन्फिडेंट के साथ क्लेम कर रहा है कि ये जो website है वो 2010 का है। मैं मानता हूँ, लेकिन भाई इसलिए कहता हूँ कि थोड़ा बहुत यार अपने लेवल पे भी भाई एनालाइज किया करो, चेक किया करो, रिसर्च किया करो, तभी आपको सच्चाई मालूम चलेगी, ठीक है ना। तो ये जो website है एक साल पहले ही बनाया गया है। अब मैं आपको ना इस website को यार एक पॉपुलर पेड टूल के ऊपर जा कर के दिखाता हूँ। सेमरस या एच रफ का आपने नाम सुना होगा। देखो यार इस इंडस्ट्री में किसी भी कंप्यूटर को एनालाइज करना हो या किसी डोमेन का हिस्ट्री या डेटा वगैरह चेक करना हो, उसके केस में हम क्या करते हैं, सेमरस या एच रफ का यूज़ करते हैं। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास सेमरस का प्लान है, तो मैं आपको सेमरस में इसकी website डाल के दिखाता हूँ कि क्या स्टेटस है इस पर्टिकुलर website का, कितना ट्रैफिक वगैरह आ रहा है। देख लो भाई यहाँ पे ये है eleven dream dot in, नील बटा सुनाटा, देख रहे हो आप यहाँ पे बिल्कुल जीरो ट्रैफिक है ऑर्गेनिकली, बिल्कुल जीरो। जो भी ट्रैफिक आ रहा है ना भाई इस पर्टिकुलर वेबसाइट्स पे, वो पूरा का पूरा इस वीडियो के बदौलत आ रहा है यूट्यूब की मदद से, ठीक है। और जितना भी यहाँ पे यहाँ पे ऑडियंस देख रहे हो ना, दो लाख से ऊपर का व्यूज़ गया है इस पर्टिकुलर वीडियोस पे, जो भी ट्रैफिक है पूरा पूरा यूट्यूब से ही डाइवर्ट हुआ है यहाँ पे। तो बिल्कुल भी ऑर्गेनिक मतलब कि इस पर्टिकुलर वेबसाइट्स की इस मतलब कि पकड़ नहीं है गूगल के ऊपर, क्योंकि भाई बंदे को भाई प्रॉपर तरीके से पता नहीं है यार वेबसाइट्स को किस तरह से रैंक किया जाता है, कैसे क्या वगैरह करना है, प्रॉपर नॉलेज नहीं है इस पर्टिकुलर बंदे को।
अब आप बोलोगे भाई कि आप ये चीज़ किस बेस पे कह सकते हो यार, क्या आपको नॉलेज है? देखो यार मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि मैं भी भाई इस फील्ड में महात्मा हूँ, गुरु हूँ, लेकिन देखो यार मुझे ना चार से पाँच साल के आसपास का एक्सपीरियंस है यार, और अच्छा खासा मैंने अपनी वेबसाइट्स वगैरह को रैंक किया। मैं आपको दिखाता हूँ भाई, एक website मैं एग्जांपल देता हुआ आता हूँ। यहाँ पे देखो आप सर्च करो गूगल में, आप खुद सर्च कर लेना भाई, ठीक है। ये देखो इस कीवर्ड को आप सर्च करो, टॉप पे आपको हमारी ये website दिखाई देगी। देखो ये जो देख रहे हो ना आप, ये है E M S result dot in, top पे आपको ये website दिखाई देगी। दो लाख से ऊपर का मंथली बेस का ट्रैफिक है इस website पे, और ट्रैफिक देखो यार इस फील्ड में अप डाउन होता रहता है। अब मैं आपको एक काम करता हूँ ना, इसको यार मैं सेमरस में भी डाल के आपको दिखा देता हूँ भाई, ठीक है, जिससे आपको अच्छे से थोड़ा सा मतलब कि पता चल जाएगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। मतलब कि किसी भी website को आपको एनालाइज करना है तो ये दो तीन तरीके आपको गाइस आजमाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ड्रीम इलेवन को डाला था, अब मैं थोड़ी सी अपनी वेबसाइट्स को यहाँ पे आपको डाल के दिखाता हूँ। तो यार देखो वेबसाइट्स को गूगल में रैंक करना कोई बच्चों का गेम नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, ठीक है, अभी ट्रैफिक डाउन हुआ है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड से ऊपर का ट्रैफिक बेस मंथली का चल रहा है, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने बता दिया, इससे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है भाई, ठीक है। अब जिसको मानना है वो मान सकता है, जिसको नहीं मानना है मैं क्या कर सकता हूँ यार, ठीक है। मैंने आपके सामने बिल्कुल रख दिया जो भी चीज़ें मैं जानता हूँ। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ और आपको दिखा देता हूँ। देखो ये बंदा क्लेम करता है कि ये website गवर्नमेंट रजिस्टर्ड है। ये देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, गवर्नमेंट रजिस्टर्ड कंपनी। तो मुझे तो ये पढ़ के लगा कि ये बंदा कहीं पागल तो नहीं है साला। देखो यहाँ पे अब आप इसके अबाउट सेक्शन में जाओ, ठीक है, अबाउट सेक्शन में हम पहुँच जाते हैं और यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, eleven dream dream dot in is a company owned by Reliance. Reliance जबकि खुद एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है और इसने अपनी वेबसाइट्स को यहाँ पे डाल रखा है गवर्नमेंट रजिस्टर्ड कंपनी। मतलब कि इस तरह की फुद्दू बेसिक सा बचपना टाइप वेबसाइट्स को गवर्नमेंट अप्रूव करेगा भाई। हाँ इतना तो इंटेलिजेंट बनो यार, मतलब कि यार आपको अब भाई बनना पड़ेगा यार। देखो थोड़ा सा स्मार्ट आपको होना पड़ेगा। इंटरनेट सबके लिए भाई ओपन है, फ्री है यार। चीज़ों को सर्च किया करो भाई, कौन सी चीज़ आ, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। गवर्नमेंट रजिस्ट्री किस तरह से मिलता है, आईएसओ सर्टिफिकेट वगैरह क्या होता है, ये सारी चीज़ें अगर आपको इन सब चीज़ों की नॉलेज होगी ना, तभी आप मतलब कि फेक और रियल वेबसाइट्स में अंतर पकड़ पाओगे यार, ठीक है, समझ रहे हो ना। इस तरह की वेबसाइट्स भाई गवर्नमेंट रजिस्टर्ड होगी। यहाँ तक कि जो इलेवन, जो ड्रीम इलेवन है ना ऑफिशियल website भाई, ड्रीम इलेवन इतनी बड़ी करोड़ों की कंपनी है यार, वो तो गवर्नमेंट रजिस्टर्ड है नहीं यार, वो खुद एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। और ये अभी एक साल पुरानी ये नई नवेली दुल्हन आई है और ये अपने आप को बोलती है कि भाई मैं गवर्नमेंट रजिस्टर्ड कंपनी हूँ।
तो भाई पूरा स्कैम चल रहा है यार, और ये बंदा बंद क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि यार प्रॉफिट हो रहा है, ये बंदा समझ रहा है कि मार्केट कैसा है इंडिया का यार, ठीक है। और जैसा कि आप जानते हो केरला वगैरह में भी जो लॉटरी वगैरह है ना भाई बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। अभी भी वहाँ पे ना लॉटरी वगैरह पान की दुकान पे, ठीक है, किराने की दुकान वगैरह पे सेल होती है भाई। और लोग वहाँ पे ना बड़ी से बड़ी लॉटरी लेते हैं जस्ट मतलब कि लाखों की गाड़ियाँ या प्रॉपर्टी वगैरह के चक्कर में, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है भाई। आपको क्या लगता है यार कि आज के समय में आप दस रुपये का लॉटरी खरीदोगे, सौ रुपये का लॉटरी खरीदोगे और आपको भाई इतनी महंगी महंगी गाड़ियाँ, बाइक्स वगैरह बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी, जिसके लिए लोग भाई सालों मेहनत करते हैं तब भी जाके नहीं ले पाते हैं, तब भी जाके नहीं ले पाते हैं। और वो चीज़ आपको ये चालीस रुपये, अस्सी रुपये, सत्तर रुपये की लॉटरी में मिल जाएगा। अब मैं इससे ज़्यादा क्या आप सभी के साथ एक्सप्लेन करूँ यार, आप मुझे बताओ यार, ठीक है, कि ये website Fraud है नहीं है। हंड्रेड परसेंट भाई, ठीक है, हंड्रेड परसेंट यार, अगर आप यहाँ पे पैसे लगाओगे ना भाई, आपके पैसे जाएंगे ही जाएंगे। तो मैं पूरी तरह से फोर्स नहीं करूँगा कि आप इस website पे पैसे मत लगाओ, आप लगाओ यार, ठीक है। अगर आपको लगता है कि भाई हम लगाएंगे तो हम ये स्कूटी जीत जाएंगे, बाइक जीत जाएंगे, तो भाई आप जीतो यार। आप जब जीतोगे तो एक दो मुझे भी भेज देना यार, ठीक है। तो बस मैं इतना ही कह सकता हूँ आप सभी के साथ, बाकी कुछ नहीं। और, और मैं तो जस्ट यार देखो यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह ही बस अपलोड कर सकता हूँ, इस तरह की जो भी स्कैम वगैरह मुझे इंटरनेट पे दिखाई देता है। लेकिन भाई काम आपका है ज़्यादा, आपको जितना हो सके उतना यार वीडियोस को शेयर करना है ताकि यार इस बंदे तक जाए। और जब तक ये वीडियो डिलीट नहीं होगा ना, देखो यार जो भी इस पटुआ बंदे का सब्सक्राइबर है, मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप इनके वेब, मतलब कि चैनल को आके अनसब्सक्राइब कर दो, मेरा ऐसा कोई भी हक नहीं बनता, ठीक है। तो मैं लेकिन इतना तो कह सकता हूँ ना यार कि आप इस वीडियो को आकर के भाई रिपोर्ट करो, जितना हो सके उतना ज़्यादा आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करके भाई रिपोर्ट मारो यार इस पटुआ वीडियो को, ताकि ये बंदा इस वीडियो को डिलीट कर सके। क्योंकि जब तक ये वीडियो डिलीट नहीं हुआ ना भाई, तब तक ये स्कैम चलता रहेगा। और इसकी वेबसाइट्स पे भाई देखो गूगल से तो ट्रैफिक नहीं आ रहा है, जो भी ट्रैफिक आ रहा है पूरा का पूरा इस वीडियो से आ रहा है। मैंने सारी चीज़ें आपके सामने रख दी थी अभी, ठीक है, वेबसाइट्स का एनालिटिक्स वगैरह सब कुछ दिखा दिया भाई, ठीक है। तो इसलिए जितना ज़्यादा आप रिपोर्ट करोगे उतना जल्दी ये वीडियो डिलीट होगा और इस website का भी जो धंधा पानी है भाई वो कम हो जाएगा और ये भी website कुछ दिनों में बंद हो जाएगी फिर, समझ रहे हो ना। तो ये चीज़ भाई आपको करना है, ये आपका काम है। बाकी जो मेरा काम था वो तो मैंने कर दिया भाई, बाकी इससे ज़्यादा मैं इस टॉपिक के ऊपर यार वीडियोस क्रिएट नहीं कर सकता भाई, ठीक है। तो ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, जितना हो सके उतना भाई जो वीडियो हमने बनाया उसको आप शेयर करो और इस पटुआ बंदे के इस वीडियो को जा कर के रिपोर्ट करो, तब जाके भाई इसको अक्ल आएगी। नहीं तो भाई ये बंदा आज ये कर रहा है, कल को और करेगा।
ऐसा होता है ना कि जब किसी को लत लग जाती है, जैसे शेर है, जब उसको एक बार खून की चाट लग गई ना तो वो खून ही मांगेगा भाई, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ होता है यार, ठीक है। तो एक बार जब लत लग जाती है तो ये बंदा आज इसने ये फ्रॉड किया, फिर कुछ दिनों बाद फिर करेगा। तो भाई तो इन सभी चीज़ों को यार सिर्फ आप रोक सकते हो यार, ठीक है। तो भाई बाकी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ और आज की इस वीडियो को यार यहीं पे एंड करते हैं और बाकी मिलते हैं नए फ्रेश वीडियोस के साथ, टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर और अपना ख्याल रखिएगा और इस तरह की वेबसाइट्स वगैरह से दूर रहिएगा।